नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस वर्ष आपको NISHTHA 3.0 FLN के कुल 12 कोर्सेज कंप्लीट करने हैं, जिसमें से छः कोर्स अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में कंप्लीट हो चुके हैं। इसी तरह आपको जनवरी माह में भी दो मॉड्यूल पूरा करना है, मॉड्यूल नंबर सात और मॉड्यूल नंबर आठ। आज के इस वीडियो में हम NISHTHA 3.0 FLN के मॉड्यूल सात प्राथमिक कक्षाओं में बहुभाषी शिक्षण की आकलन की प्रश्नोत्तरी को लेंगे। इस कोर्स को पूरा करने की अंतिम तिथि 31 जनवरी है और यह सभी राज्यों के शिक्षकों के लिए कंपलसरी है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको एक प्लेटफॉर्म पर मिले तो उसके लिए आप वीडियो को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। साथ ही मॉड्यूल आठ की आकलन प्रश्नोत्तरी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पर क्लिक करें। साथ ही यदि निष्ठा ऐप से संबंधित कोई भी प्रश्न पूछना चाहते हैं तो WhatsApp number nine nine zero seven six one six seven nine four पर मैसेज कर सकते हैं। चलिए मॉड्यूल सेवन प्राथमिक कक्षाओं में बहुभाषी शिक्षण की प्रश्नोत्तरी स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, रोज़मर्रा के जीवन में हम में से अधिकतर लोग कैसी भाषा का प्रयोग करते हैं? तो इसका सही उत्तर है मिली जुली भाषा। चलिए इसके बाद वाला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, गलत कथन चुनें। तो इसका सही उत्तर होगा, मातृभाषा में अध्यापन से बच्चों को अन्य सभी विषयों को सीखने में कठिनाई होती है। आगे बढ़ते हैं। फिर है प्रश्न, बहुभाषी शिक्षण के लाभ में शामिल नहीं है। इसका सही उत्तर है, कक्षा एक में अंग्रेजी पढ़ना लिखना सीख जाना। चलिए फिर आगे देखते हैं। फिर है प्रश्न, ज्ञान के सृजन के लिए किस भाषा की आवश्यकता है? इसका सही उत्तर है परिचित भाषा। चलिए आगे देखते हैं। फिर है प्रश्न, ज्ञान के सृजन के लिए किस भाषा का पुल आवश्यक है? इसका सही उत्तर है परिचित भाषा। फिर है प्रश्न, कमला राजस्थान के कोटा ज़िले में रहती है, उसके घर की भाषा हड़ौती है। उसने स्कूल शुरू होने के चार महीने बाद स्कूल में दाखिला लिया है और आज उसका स्कूल में पहला दिन है। आप ऐसा क्या करेंगे जिससे कमला सहज महसूस कर सके? तो इसका उत्तर है, कमला से हड़ौती भाषा में खूब सारी अनौपचारिक बातचीत करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद प्रश्न है, कोर्स में बारली पेंटर की कहानी देने का उद्देश्य क्या है? इसका सही उत्तर है, आवश्यकता अनुसार एक से अधिक भाषाओं के उपयोग के बारे में बताना। अगला प्रश्न देखते हैं।
प्रश्न है, प्रथम भाषा एल वन से तात्पर्य है। इसका उत्तर है बच्चे की समझ की भाषा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद प्रश्न है, इनमें से मिश्रित भाषा का उदाहरण नहीं है। इसका करेक्ट आंसर है शिक्षक एल टू में बोलते हैं और बच्चे एल टू में जवाब देते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं। फिर है प्रश्न, आरंभिक वर्षों में बच्चों की शिक्षा का माध्यम उनके घर की भाषा ही होनी चाहिए क्योंकि? इसका सही उत्तर है भाषा सोचने समझने व सभी विषयों को सीखने का आधार है। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद प्रश्न आता है, वह भाषा जो औपचारिक तौर पर पाठ्य पुस्तकों, शिक्षण सामग्री और शिक्षण प्रक्रिया में इस्तेमाल की जाती है वह भाषा खालिस्तान कहलाती है। तो इसका सही उत्तर होगा शिक्षण का माध्यम। चलिए आगे देखते हैं। फिर है प्रश्न, कक्षा में दूसरी भाषा सिखाने की आधारभूत शर्त नहीं है। इसका सही उत्तर होगा शुरुआत से ही एल टू की शब्दावली लिखना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है। इसके बाद देखते हैं प्रश्न, इस कोर्स में हमने यह सीखा कि, इसका सही उत्तर है जिन क्षेत्रों में बच्चों की भाषा को शिक्षण का माध्यम नहीं बनाया जा सकता वहाँ बच्चों की भाषा का कार्य नैतिक तौर पर मौखिक प्रयोग करना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं। प्रश्न है, भाषा अंतर्निहित निपुणता का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? इसका सही उत्तर है जिम कमिंस। चलिए फिर नेक्स्ट है प्रश्न है, भारत में हुई 2011 की जनगणना से यह बात उभर कर सामने आई कि, इसका करेक्ट आंसर है अधिकतर लोग एक से अधिक भाषाएँ बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। प्रश्न है, इनमें से सही कथन है। इसका सही उत्तर है भाषाएँ परस्पर एक दूसरे से मिले जुले रूप में ही विकसित होती हैं। फिर है प्रश्न, भाषा शिक्षण से जुड़ी भ्रांति चुनिए। इसका करेक्ट आंसर है जितनी छोटी उम्र में बच्चों को अपरिचित भाषा में पाठ्य पुस्तकें पढ़ने के लिए देंगे बच्चे वह भाषा उतनी जल्दी सीखेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 मातृभाषा के प्रयोग के बारे में क्या कहती है? इसका सही उत्तर है छोटे बच्चे अपनी मातृभाषा के माध्यम से बेहतर रूप से सीखते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, बहुभाषी शिक्षण के संदर्भ में निम्न में से गलत वाक्य चुनें। इसका सही आंसर है अलग-अलग भाषाओं को कक्षा में जगह देने से बच्चों के सीखने पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। चलिए अगला देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बच्चा सबसे अधिक मुश्किलों का सामना करेगा? इसका सही उत्तर होगा रमेश, जिसके घर और समुदाय में सब भोजपुरी बोलते हैं और कक्षा में अंग्रेजी भाषा का प्रयोग होता है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। इसके बाद प्रश्न है, आरंभिक वर्षों में एल टू के विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सी रणनीति लाभदायक नहीं होगी? तो इसका सही उत्तर होगा एल टू सिखाने के लिए वर्णमाला को याद कराना और पाठ्य पुस्तक के अभ्यास कराना। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आता है, सीखने की प्रक्रिया में ज्ञात से अज्ञात या परिचित से अपरिचित की ओर ही बढ़ना चाहिए, यह बात आई है। तो इसका सही उत्तर होगा एन सी एफ 2005 में। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, इनमें से कौन सा वाक्य राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार नहीं है? इसका सही उत्तर होगा मातृभाषा में शिक्षण से बच्चे अन्य भाषाएँ नहीं सीख पाते क्योंकि उसके लिए समय नहीं बचता। चलिए अगला देखते हैं। प्रश्न आता है, U D I S E के अनुसार भारत की स्कूलों में शिक्षण का माध्यम कितनी भाषाएँ हैं? इसका सही उत्तर है 36 भाषाएँ। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, लिंक भाषा का प्रयोग किस परिस्थिति में किया जाना चाहिए? इसका सही उत्तर है जब विभिन्न भाषा संबंधी समुदाय के लोग एक साथ रहते हों। चलिए फिर इसके बाद वाला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, कमला जी कक्षा दो के बच्चों को हिंदी सिखाना चाहती हैं, उन्हें अपनी कक्षा में निम्न में से कौन सी रणनीति अपनानी चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा हिंदी भाषा का प्रयोग पूरी तरह से बच्चों के हिंदी समझने के स्तर के अनुसार करना। चलिए इसके बाद वाले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न है, इथियोपिया के भाषा संबंधी मॉडल के अध्ययन में निष्कर्ष निकलता है कि, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा, मातृभाषा में अध्यापन से बच्चों ने सभी विषयों में बेहतर प्रदर्शन किया। चलिए आगे देखते हैं। आगे प्रश्न आता है, इनमें से शोधकर्ता वुल्फ का कथन है। इसका सही उत्तर है फर्स्ट ऑप्शन, शिक्षा में भाषा ही सब कुछ नहीं है, लेकिन भाषा के बिना शिक्षा में सब कुछ कुछ भी नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत में कुल कितनी मातृभाषाएं बोली जाती हैं? इसका सही उत्तर होगा तेरह सौ उनहत्तर। चलिए इसके बाद देखते हैं प्रश्न। प्रश्न है, इनमें से कौन सा कथन बहुभाषी शिक्षण के संदर्भ में सही है? इसका सही आंसर होगा तीसरा ऑप्शन, बच्चों की भाषा को दूसरी भाषा सिखाने के लिए स्कैफोल्ड के रूप में प्रयोग किया जाता है। फिर आगे देखते हैं।
अगला प्रश्न है, बहुभाषिकता का अर्थ है। इसका सही आंसर है चौथा, किसी व्यक्ति का दो या दो से अधिक भाषाओं का प्रयोग करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद वाला प्रश्न है, शिक्षण कार्य में एल वन का प्रयोग करने से, इसका उत्तर है फर्स्ट, बच्चों को सभी विषय समझने में मदद मिलती है। चलिए फिर देखते हैं इसके बाद वाला प्रश्न। इसके बाद प्रश्न आता है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में बहुभाषी शिक्षण के संदर्भ में उल्लेख किया गया है। इसका सही उत्तर है चौथा, जहाँ तक संभव हो कक्षा पाँचवीं तक शिक्षण का माध्यम बच्चों की समझ की भाषा हो। चलिए आगे बढ़ेंगे। आगे है प्रश्न, प्राथमिक स्कूल में लगभग 25% बच्चों को आरंभिक वर्षों में गंभीर चुनौतियों का सामना क्यों करना पड़ता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर फोर, घर की ओर स्कूल की भाषा में अंतर होना। चलिए इसके बाद देखते हैं। प्रश्न है, भाषा के कारण क्षति उठाने वाले बच्चों में कौन शामिल नहीं है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन फर्स्ट, अंग्रेजी माध्यम में पढ़ने वाले बच्चे जिनके घर में अंग्रेजी भाषा का माहौल है। चलिए फिर देखते हैं प्रश्न। प्रश्न है, प्रत्येक राज्य और राज्य के भीतर प्रत्येक स्थानीय प्राधिकारी भाषा संबंधी अल्पसंख्यक वर्गों के बालकों को शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की शिक्षा की पर्याप्त सुविधाओं की व्यवस्था करने का प्रयास करेगा। यह कथन कौन सी दस्तावेज में कहा गया है? तो इसका सही उत्तर होगा भारत का संविधान। चलिए इसके बाद देखते हैं। इसके बाद प्रश्न आता है, आरंभिक वर्षों में बच्चों की शिक्षा का माध्यम उनके घर की भाषा ही होनी चाहिए क्योंकि, इसका सही उत्तर है ऑप्शन फोर, भाषा सोचने समझने व सभी विषयों को सीखने का आधार है। चलिए आगे देखते हैं इसके बाद वाला प्रश्न। प्रश्न है, बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान एफ एल एन मिशन की सफलता के लिए आवश्यक है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन फर्स्ट, बच्चों की परिचित भाषा का प्रयोग करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद प्रश्न आता है, बहुभाषी शिक्षण पद्धति की विशेषता नहीं है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन थर्ड, कक्षा में किसी एक भाषा का प्रभुत्व होना। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, भाषा के कारण क्षति उठाने वाले बच्चों में कौन शामिल नहीं है? सही उत्तर है अंग्रेजी माध्यम में पढ़ने वाले बच्चे जिनके घर में अंग्रेजी भाषा का माहौल है। चलिए इसके बाद देखते हैं। इसके बाद प्रश्न आता है, असम में चाय के बगीचों में काम करने वाले आदिवासी समूहों के बीच की भाषा को कह सकते हैं। इसका सही उत्तर होगा लिंक भाषा।
दोस्तों, आपको बता दूं कि इस वीडियो में आए प्रश्नोत्तरी के 40 प्रश्नों में से कोई 20 प्रश्न आपको प्रश्नोत्तरी में देखने को मिलेंगे, जिसका उत्तर देकर आप प्रश्नोत्तरी में 20 में से 20 अंक प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें, जिससे मैं आगे भी आपके लिए इस तरह की वीडियो लाता रहूं। धन्यवाद।